हेलो एवरीवन एंड नमस्ते। आज का yoga बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के yoga वीडियो में हम लोग जो छोटे-छोटे yoga करने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज का yoga जिस चीज़ पर डिपेंड है उससे लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं और अक्सर ये परेशानी सभी जनरेशन के लोगों को होती ही होती है। वो है back pain. Back pain बहुत ज़्यादा ही क्रिटिकल, बहुत ही ज़्यादा दर्दनायक होता है, जो कि नॉर्मली आज के सभी जनरेशन में आपको देखने मिल ही जाते हैं, छोटे हो बड़े हो किसी को भी। खासकर ये इसलिए भी होता है क्योंकि हम लोग को बहुत सारा काम बैठ बैठ के भी करना पड़ता है, बहुत सारा काम झुक के करना पड़ता है। झुकने से भी या बहुत ज़्यादा किसी जगह पर बैठे रहने से भी हमारा पूरा प्रेशर हमारे लोअर बैक, हमारे बैक पे आता है। जिसके कारण अब back pain होने से कोई भी काम करने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो इसीलिए आज का yoga हमारे back pain के लिए है, जो कि बहुत ज़्यादा असरदायक है। छोटा-छोटा yoga है, किसी भी जनरेशन के लोग आराम से कर सकते हैं, बच्चे हों बूढ़े हों कोई भी आराम से कर सकते हैं। तो आज के लिए बहुत ज़्यादा बातें हो गई है, तो चलिए आज का yoga शुरू करते हैं। तो देर किस बात की है, जल्दी से मैट अपने साथ लेके आइए और आज का yoga शुरू करते हैं। चलिए आज का yoga शुरू करने के लिए अपने दोनों पैरों के तलों, तलवा, तलवा को इस तरह से जोड़ के बैठ जाइए। जहाँ तक कंफर्टेबल होता है आप अपने पैर को हो सके तो अपने ग्रोनी के पास लेके आएँ, या दिक्कत है तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा डिस्टेंस बना कर रखें। जिस तरह से आप कंफर्टेबल करते हैं उस तरह से इस पोजीशन में आ जाएं। हाँ, ट्राई ज़रूर कीजिएगा कि इस तरह से आप लत के ना बैठे आराम से, नहीं, स्पाइन को स्ट्रेट करके बैठिए और आराम से आपको पैर को हिलाना नहीं है एकदम भी, आराम से सिर्फ इस पोजीशन में थोड़ी देर के लिए स्टे करना है आपको। जो भी आपके इनर थाइज में जो भी स्ट्रेचिंग हो रहा है उसको फील कीजिए, थोड़ी देर के लिए स्टे कीजिए, रिलैक्स कीजिए अपने बॉडी को थोड़ी देर इस पोजीशन में बैठकर, और yoga की तरफ अपना जो फोकस है उसको केंद्रित कीजिए। स्टे कीजिए थोड़ी देर के लिए जब तक आपको अच्छा लग रहा है। तो थोड़ी देर के लिए अपने इस पोजीशन में रुकेंगे। आप चाहे तो अपने हाथों को कहीं भी रख सकते हैं, हिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आराम से इस पोजीशन में आपको बैठे रहना और कुछ नहीं करना है। तो थोड़ी देर के लिए इस पोजीशन में होल्ड कीजिए अपने आप को। कुछ देर बाद अपने राइट हैंड को इस तरह से नीस पास रखेंगे और लेफ्ट हैंड को पीछे की ओर। अपने स्पाइन को ट्विस्ट कीजिए जहाँ तक आप कर सकते हैं।
इसी तरह दूसरे साइड से भी करेंगे। अब लेफ्ट हैंड को इस तरह नीचे पर रखिए और राइट हैंड को पीछे की ओर। अपने हेड को भी ट्राई कीजिए पीछे की ओर ले जाने के लिए। बहुत अच्छा स्पाइन ट्विस्टिंग है, इससे आपके जो बैक का बहुत अच्छे से मसाज होता है। तो इस तरह से आप जहाँ तक टर्न कर सकते हैं वहाँ तक टर्न कीजिएगा, एक्स्ट्रा प्रेशर देते हुए नहीं। अब जहाँ तक आप यहाँ तक हो सकते हैं यहाँ तक, एक्स्ट्रा घूमना नहीं है, नहीं तो आपके बैक के लिए भी अच्छा नहीं है। स्लोली स्लोली कीजिए, एक ही बार एक्स्ट्रा प्रेशर देंगे तो ये आपके बैक के लिए भी बहुत हानिकारक हो सकता है। तो आराम से धीरे धीरे कीजिए, और बहुत ज़्यादा पेन है तो धीरे धीरे जहाँ तक आप घूम सकते हो वहीं तक स्पाइन को घुमाइए। चलिए तो इस साइड फिर से करते हैं। एक बार मेरे साथ कीजिए, अपने स्पाइन को घुमाइए जहाँ तक आप घुमा सकते हैं। फिर से दूसरे साइड अपने हाथ को, अपने स्पाइन को शिफ्ट करेंगे, देन रिलैक्स कीजिए। चलिए तो अब लोग हम नेक्स्ट yoga पे मूव ऑन करते हैं। तो इस तरह से टेबल टॉप पोजीशन में आ जाइए, अच्छी तरह से मैट पे ग्रिप बना लीजिए, अपने पाम्स को, अपने फिंगर को अच्छे से स्प्रेड करके रखिए। ध्यान रखिएगा आपका जो हाथ है directly under your shoulder and अपने हिप को, अपने नीज को अच्छी तरह से मैट पे सेट कर लीजिए। और सबसे पहले हम लोग करते हैं अभी कैट काउ पोज। तो अपने बेली को डाउन कीजिए, अपने हेड के ऊपर इनहेल करते हुए एंड एक्सहेल करते हुए अपने स्पाइन को रोल अप कीजिए। अगेन अपने बेली को डाउन कीजिए, इनहेल करते हुए हेड को ऊपर की ओर। ध्यान रखिए यहाँ पे आपका बेली, आपका जो कमर का एरिया है वो डाउन होना चाहिए, जिससे आपका प्रेशर थोड़ा आपके बैक पे पड़े और आपके बैक पे रिलीफ मिले। तो इस तरह से अपने बेली को डाउन कीजिए, अपने हेड को ऊपर की ओर। देन अगेन एक्सहेल करते हुए स्पाइन को रोल अप कीजिए। जैसे आप जिस तरह से जितना रोल अप कर सकते हो उतना एक्स्ट्रा प्रेशर देते हुए खींचना नहीं है एकदम भी, जहाँ तक आप रोल अप कर सकते हैं तो आप कीजिए। चले तो एक बार इनहेल करते अपने हेड को ऊपर के लिए जाइए, देन एक्सहेल करते हुए रोल अप कीजिए स्पाइन को। देन अपने स्पाइन को न्यूट्रल कर लीजिए। रिलैक्स रिलैक्स कीजिए। एक्स्ट्रा हड़बड़ी में नहीं करना है, आराम से कीजिए, स्लोली स्लोली कीजिए, जिससे आपका बैक पे इफेक्ट ना पड़े और आराम से हो।
अब धीरे धीरे करके अपने बटक को पीछे की ओर ले जाएंगे, फिर आगे की ओर, फिर अगेन पीछे की ओर। अपने बटक को पीछे की ओर ले जाइए, शिफ्ट कीजिए, स्टे कीजिए थोड़ी देर, फिर आगे की ओर आइए। एक बहुत अच्छा छोटा सा स्ट्रेचिंग है जो कि बैक के लिए बहुत अच्छा होता है। आपको जब भी पेन फील हो इस तरह से धीरे धीरे आप करेंगे तो आपको बैक में बहुत रिलीफ मिलता है और कहीं भी आप आराम से अपने बेड पर कर सकते हैं। चलिए इस तरह से धीरे धीरे करते हुए अपने बटक को पीछे ले जाएंगे, फिर, फिर अगेन टेबल टॉप पोजीशन में, फिर पीछे की ओर, फिर से table top position, then relax कीजिए। देन आप अपने हाथों को आगे की ओर ले जाएंगे और इस तरह से पप्पी पोज पे आ जाइए। अपने हेड को अपने मैट पे रिलैक्स करने के लिए छोड़ दीजिए। अपने बेले को थोड़ा सा डाउन कीजिए, जिससे आपके जो बैक का मसाज बहुत अच्छे से हो। आपको हाथ ज़्यादा खींच कर रखने में दिक्कत हो तो कोई बात नहीं, थोड़ा हाथ को सामने रखें अपने शोल्डर्स के पास, अपने हेड, आपका हेड जहाँ तक आ रहा है वहाँ तक, और देन अपने हेड को इस तरह से रेस्ट करने के लिए छोड़ दें। जिस तरह से आप सुविधा फील कर रहे हैं उस तरह से करें, या चाहे तो इस तरह से मुट्ठी बना लें और उस पर अपने हेड को रेस्ट करने के लिए छोड़ दें। फिर रिलैक्स कीजिए थोड़ी देर इस पोजीशन में। थोड़ा देर रिलैक्स करने के बाद अपने हाथों को इस तरह से मैट पर रखिए और इस तरह से हम लोग पेट के बल लेट जाएंगे। थोड़ा देर रिलैक्स कीजिए इस पोजीशन में। बहुत देर से yoga कर रहे थे तो थोड़ा थोड़ा रिलैक्स करके करते रहिए। अब हमारा नेक्स्ट yoga है सलंब आसना, जो कि हमारे बैक के लिए बहुत अच्छा होता है। तो अपने हाथों को आप, आपका जहाँ तक हेड आ रहा है वहाँ तक आपको फिंगर का टिप आना चाहिए। नहीं स्लोली स्लोली करके अपने अपर बॉडी को इस तरह से हम लोग उठाएंगे। जहाँ तक आप उठा सकते हैं वहाँ तक उठा के रखिए। देखिए जितना धीरे धीरे, जितना आराम से आप लोग करेंगे आपके बैक के लिए अच्छा रहेगा। और ख़ासकर जब आपका बैक में बहुत ज़्यादा दर्द है, दर्द है, हड़बड़ी मत कीजिएगा, नहीं तो आपका बैक के लिए दिक्कत हो सकता है। तो आराम से कीजिए। आप जहाँ तक अपने बॉडी को उठा सकते हैं वहीं तक उठाइए। इस पोजीशन में आने से हमारा अपर बॉडी का जो प्रेशर है हमारे बैक पे पड़ता है, जिससे हमारे बैक को बहुत रिलीफ मिलता है। तो आप जब तक इस पोजीशन में, जब तक आपको अच्छा लग रहा है, आपको अच्छा फील हो रहा हो, तब तक इस पोजीशन में स्टे कीजिए। ध्यान रखिए आपका इस तरह से कोलैप्स नहीं करना है अपने शोल्डर्स को, आराम से इसको, इसको भी टाइट करके रखिए, इससे आपका पोस्चर भी अच्छा होगा।
तो इस, इस पोजीशन में थोड़ा देर के लिए स्टे कीजिए, अपने हेड को आगे की ओर रखिए। जब तक आपको कंफर्टेबल फील कर रहा है, जब तक अच्छा लग रहा है, तब तक इस पोजीशन में अपने आप को होल्ड करके रखिए। अब जहाँ तक अपने बॉडी को ऊपर तक उठा सकते हैं, ऐसे भी रह सकते हैं थोड़ी देर के लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जहाँ तक कंफर्टेबल फील करते हैं बस। अपने पैरों को पीछे की ओर खींच के रखिए और बॉडी को स्ट्रेट करने की कोशिश कीजिए। कुछ देर स्टे करने के बाद अब इस तरह से धीरे धीरे करके मुड़िए, इस तरह से। अपने पैरों को अच्छी तरह से आगे की ओर खींच के रखेंगे। स्टे कीजिए, थोड़ा देर रेस्ट कीजिए। अब इस तरह से अपने हाथों को ऊपर की ओर ले जाएंगे और हाथों को ऊपर की ओर खींचिए, पैर को पीछे की ओर अच्छे से स्ट्रेच कीजिए। अपने पूरा आपका जो पैर है उसको इस तरह से अपने मैट की ओर खींच के रखिए और हाथों के ऊपर की ओर। एंड थोड़ा सा इनहेल एक्सहेल करेंगे हम लोग, तो take a breath, then exhale. One more time, take a long deep breath, then exhale, relax. अब अपने हम लोग राइट लेग को इस तरह से अपने हाथों से इस तरह से पकड़ लीजिए और इस तरह से अपने चेस्ट के पास लेके आइए। थोड़ी देर के लिए होल्ड कीजिए, जहाँ तक आप लेके आ सकते हो वहाँ तक लेके आइए और थोड़ी देर इसी तरह अपने चेस्ट पे सटा के रखिए। कुछ देर बाद अपने हाथों को इस तरह से हम लोग फैला लेंगे और इस पैर को अपने राइट लेग को इस तरह से लेफ्ट लेग पे रखिए और इस तरह से स्पाइन ट्विस्ट पोज करेंगे हम लोग। तो अपने राइट लेग को इस तरह से लेफ्ट साइड में मोड़िए और हेड को ठीक उसके अपोजिट एरिया में। हाथों को अच्छे से फैला के रखिए और आपके बॉडी के जो इस पार्ट में जो आपको खिंचाव हो रहा है उस पर पूरा फोकस बनाइए, जिससे आपके बैक का जो पेन है उसमें बहुत रिलीफ मिलेगा। स्टे कीजिए जब तक आप रह सकते हैं। ट्राई कीजिए आपका जो नी है वो मैट को टच करे, और नहीं भी हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आफ्टर फ्यू सेकेंड अगेन अपने पैरों को इस तरह से पकड़िए अपने हाथों से और इस तरह से चेस्ट के पास लेके आइए।
आप ट्राई कीजिए थोड़ा सा अपने नोज से इस तरह से अपने नीज को टच करने का। एंड रिलैक्स। अब इसी तरह दूसरे पैर से भी करेंगे। लेफ्ट लेग को इस तरह से अपने चेस्ट पास लेके आइए, थोड़ी देर इसी पोजीशन में होल्ड कीजिए। कुछ देर बाद अपने राइट लेग पर अपने लेफ्ट लेग को रखिए, हाथों को इस तरह से फैला लेंगे और इस तरह से अब आपका जो लेफ्ट लेग है इस राइट राइट एरिया में जाएगा और हेड को ठीक अपने लेग के अपोजिट साइड में स्टे कीजिए। ट्राई कीजिए अपने पैरों को इस तरह से अपने मैट पे टच करने के लिए। आराम से कीजिए, धीरे धीरे, कोई हड़बड़ी नहीं है। आफ्टर फ्यू सेकेंड अगेन अपने हाथों से इस तरह से पैरों को पकड़ेंगे और अपने चेस्ट के पास लेके आइए। फिर से मैं अपने नोज से अपने नीज को टच करने की कोशिश करूँगी, जहाँ तक पॉसिबल होता है वहाँ तक। Then relax. अब दोनों पैरों को एक साथ लेके आएंगे हम लोग और इस तरह से अपने हाथों को इस तरह से नीचे पर रख लीजिए और इस तरह से आगे पीछे कीजिए। अपने बैक का अच्छी तरह से मसाज कीजिए। धीरे धीरे कर कर, हड़बड़ी में नहीं करना है। अपने बैक को किसी प्रकार का टेंशन नहीं देना है, तो आराम से कीजिए। देन इस तरह से अपने लेग को रोल अप कीजिए, इस तरह से अपने पैर को इस तरह से घुमाइए। देन इसी तरह दूसरे साइड से भी इस तरह से हम लोग अपने पैर को घुमाएंगे। इससे क्या होता है, आपके बॉडी का, आपका जो लोअर बैक है उसके चारों साइड से अच्छी तरह से मसाज होता है। तो बहुत अच्छा है, छोटा सा है, आराम से आप अपने बेड पर लेटे लेटे भी कर सकते हैं। पर ये जितना भी आसना मैं बता रही हूँ इससे अपने बेड पर लेटे लेटे ना ही करें तो अच्छा है। मैट मैट बिछा लीजिए, आराम से लेट के कीजिए। Then relax. अब अपने हाथों से इस तरह से अपने पैरों को हग कीजिए और अब इस तरह से साइड एंड साइड इस तरह से हम लोग अपने बॉडी को मूव करेंगे। राइट साइड, फिर लेफ्ट साइड, फिर right side, then left side, then relax. अब अपने पैरों को इस तरह से आगे की ओर खोल लीजिए और थोड़ी देर मेरे साथ रेस्ट कीजिए शवासना में। Take a breath.
आशा है कि आज का जो भी yoga हम लोगों ने किया है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो, आपको लाभ पहुंचाए। और ये yoga को अपने बेड पर ना करें, हो सके तो नीचे ही करें, मतलब फ्लोर पे कुछ बिछा ले आराम से, मैट नहीं है तो चटाई, बोरा जो भी कुछ है वो सब बिछा कर वहाँ पे ही करें। बेड पर करने से आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल नहीं रहेगा, इसीलिए ज़मीन पे ही करें। और बहुत छोटे छोटा बेसिक बेसिक yoga है जो कि किसी भी उम्र के लोग आराम से कर सकते हैं, तो चिंता की बात नहीं है। और बैक में एक्स्ट्रा पेन है तब भी आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि कुछ भी बहुत ज़्यादा हार्ड yoga नहीं था आज का, इजी इजी है जो कि आप आराम से कर सकते हैं। तो धीरे धीरे कीजिए, स्लोली स्लोली छोटा छोटा स्टेप लीजिए, कीजिए, तो ये बहुत ज़्यादा इजी होगा। और अकेले करने की गुस्ताखी ना करें, घर वालों को भी कराएं। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट कीजिए, बताइए आपका वीडियो कैसा लगा मेरा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। yoga करते रहिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए। अभी के लिए नमस्ते, आपका दिन बहुत अच्छा जाए।